Welcome back guys. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बी सी ए फर्स्ट सेम का जो सी का सी लैंग्वेज का जो पेपर है माइनर, उसके बारे में कि इसके इम्पोर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं। हालांकि मुझे पता है कि हम काफ़ी लेट हो गए हैं, एग्ज़ाम आपकी कल ही है, बट फिर भी आप एक बार टैली कर लें कि इन टॉपिक्स को आपने स्किप नहीं किया हो। एंड दूसरा, हमारे बहुत सारे धुरंधर ऐसे हैं जो जस्ट एक दिन पहले ही पढ़ते हैं, तो उनके लिए तो अभी भी ये यूज़फुल है वीडियो, राइट। चलिए, तो अगर हम पहली यूनिट की बात करें तो इसमें आपको जो प्रोग्रामिंग टेक्निक्स है top down, bottom up and modular, ये पता होना चाहिए। देन यदि हम बात करें तो स्ट्रक्चर्ड के फीचर्स, मेरिट, डीमेरिट्स, सी का कोई भी आप एक प्रोग्राम, बेसिक प्रोग्राम, उसका स्ट्रक्चर, उसको कंपाइल कैसे करते हैं और रन कैसे करते हैं, डिटेल्ड प्रोसीजर, और आपकी एल्गोरिदम और फ्लो चार्ट के जितने भी सिंबल्स होते हैं ये आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। ये अगर कर लिए तो पहली यूनिट आपकी मान सकते हैं हम कि काफ़ी हद तक कंप्लीट हो गई। सेकेंड यूनिट है आपकी प्रोग्रामिंग इन सी। तो इसमें जितने भी आपके वेरिएबल्स हैं, आपके अरिथमेटिक, लॉजिकल, रिलेशनल ऑपरेटर्स हैं, ये बहुत ज़रूरी हैं आपको पता हो। और ऑपरेटर्स में आपके सारे ऑपरेटर्स आ गए, यूनरी, बाइनरी, टर्नरी, ठीक है। और नेक्स्ट है इसी यूनिट में आपका, आपको टाइप कन्वर्जन पता होना चाहिए, इम्प्लिसिट एंड एक्सप्लिसिट दोनों। और एटलीस्ट तीन आपको सिंगल कैरेक्टर के इनपुट और आउटपुट फंक्शन अगर पता है तो हम ये मान सकते हैं कि आपका ये यूनिट भी काफ़ी हद तक कंट्रोल में। नेक्स्ट है हमारी थर्ड यूनिट, जिसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आपका डिसीजन मेकिंग। तो इसमें यदि हम देख लें तो इफ़ एल्स क्या होता है, उसका सिंटैक्स। देखिए, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के पेपर में आपको सिंटैक्स लिखना बहुत ज़रूरी होता है, और यदि आप एक प्रोग्राम भी लिख दें तो फिर तो सोने पे सुहागा, ठीक है। तो इफ़ एल्स, स्विच केस और जितने भी तीनों लूप्स हैं आपके, for while and do while, यदि आपको पता है तो बहुत ही अच्छी बात है। इन केस यदि इनमें से कोई मिसिंग है तो आप हमारी सी प्लस प्लस की जो प्लेलिस्ट है उसमें भी देखेंगे, सिंटेक्स सेम होता है दोनों का, ठीक है। तो ये लूप्स यदि आपने कर लिए तो ये आपकी यूनिट अच्छी हो गई। फोर्थ यूनिट में है आपके पास में आपको अरे पता होना चाहिए, one D, two D and three D array, इसका एक प्रोग्राम कि आप एलिमेंट्स को कैसे रीड और कैसे डिस्प्ले करवाओगे, ठीक है। और आपके स्ट्रिंग के जो फंक्शंस हैं ये, और एक आपको एटलीस्ट स्ट्रक्चर क्या होता है और कैसे बनाते हैं, सिर्फ इतना, ठीक है। तो ये आपकी हो गई फोर्थ यूनिट। पांचवी यूनिट की यदि हम बात करें तो पांचवी यूनिट में है आपके पास में जो यूज़र डिफाइंड फंक्शंस होते हैं, चार टाइप के, कॉल बाय आपका एक होता है return type with argument, return type without argument, और दूसरा होता है void type with argument, void type without argument, ऐसे चार होते हैं टोटल, ये आपको पता होना चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कॉल बाय वैल्यू और कॉल बाय रेफरेंस। और यदि हम बात करें तो आपको रिकर्शन पता होना चाहिए भैया, रिकर्शन और scope of life of variable, local और ग्लोबल वेरिएबल क्या होता है ये, और आपकी स्टोरेज क्लास। यदि इतना कर लिया तो आप फाइल मैनेजमेंट यदि स्किप भी हो गया तो भी चल पाएगा, हालांकि आपको स्किप करना नहीं है, पूरा सिलेबस ही इम्पॉर्टेंट है, बट अगर आपने इतना कर लिया तो आप एक रिस्पेक्टेबल मार्क को, मार्क्स को अर्न कर सकते हो। ऐसे नंबर आपको आ सकते हैं जो आप किसी को बताने लायक हो, जो नंबर, ठीक है। तो यदि आपने वीडियो को देख लिया है एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये बहुत गलत बात है, आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।